सो हाय गाइस, मेरा नाम है Harish और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel pass page stories by Harish. तो गाइस आज मल्टा से रिगार्डिंग दो अपडेट्स हैं, तो आपको बनना वीडियो में एंड तक बिना इस टाइम को वेस्ट किए हम टेक ऑफ करते हैं। तो गाइस स्वागत है आप लोगों का आज की इस वीडियो में। उम्मीद है आप जहां भी होंगे ऐसे भी होंगे सेफ होंगे। तो गाइस आज की वीडियो में बात करने वाले हैं एक तो कोचिन में जो VFS है उसके बारे में, सेकंड हम बात करेंगे माल्टा में जो लॉकडाउन ओपन होने वाला है 10 मई को यानी कल, उसमें कौन कौन सी शॉप्स, कौन कौन से ऑफिस ओपन होंगे। तो इस पूरे टॉपिक के बारे में हम आज बात करने वाले हैं। तो पूरी इन्फॉर्मेशन को समझने के लिए आप वीडियो में एंड तक बने रहें। तो चलिए जल्दी से स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। तो गाइस फर्स्ट जो अपडेट है वो है इंडिया में जो कोचिन है वहाँ पर जो हमारा VFS सेंटर है माल्टा का, उसके बारे में। तो गाइस वहाँ लॉकडाउन चल रहा है, तो लॉकडाउन के चलते 8 मई से 16 मई तक, मतलब for 8 days VFS centre Malta का जो कोचिन में है वो बंद रहने वाला है। तो गाइस आपकी स्क्रीन पे ये जो वेबसाइट का स्क्रीनशॉट है ये VFS की वेबसाइट है, तो आप इसे पढ़ सकते हैं। Due to rise in COVID-19 cases, Government of Kerala has decided to implement a complete lockdown of state starting from 8th May to 16th May. Cochin location covered under the lockdown orders. Application center at Cochin will remain closed as per government order. तो माल्टा का जो VFS सेंटर है कोचिन के अंदर वो एज पर गवर्नमेंट ऑर्डर बंद रहने वाला है, क्लोज रहने वाला है 8 मई से 16 मई तक। वैसे ही गाइस 4 मई को ही अपडेट आया था कि माल्टा ने जो भी है वीज़ा सर्विसेज अभी स्टॉप कर दी हैं और फिर अभी ये VFS बंद होने का अपडेट आया है 8 दिन का, क्योंकि अभी इंडिया में जो केसेस है वो बहुत एक स्पाइक आई है केसेस में, तो उसके चलते ये लॉकडाउन लगा है। अब बात करते हैं गाइस जो माल्टा में सीन चल रहा है। क्या इस मैंने आपको 28 अप्रैल को अपडेट दिया था कि 10 मई को माल्टा के अंदर लॉकडाउन जो है खुल जाएगा। सबसे मेन जो है रेस्टोरेंट, स्नैक बार्स ये सब ओपन हो जाएंगे, लेकिन उनका जो टाइमिंग रहने वाला है वो 5 बजे तक रहेगा और 5 बजे बाद आप जो है उसमें टेक अवे और डिलीवरी की सर्विस वो हो पाएगी। डाइन इन जो है 5 PM तक रहेगा। काफ़ी सारे लोग होटल में जॉब करते हैं, काफ़ी सारे लोग हैं जो इंडिया, पाकिस्तान, नेपाल, बांग्लादेश से होटल इंडस्ट्री में वहाँ जाना चाहते हैं। कुछ लोग शेफ़ बनना चाहते हैं, वाइसे वर्षा कई लोगों का अलग अलग है। तो उसी के चलते मैं ये इन्फॉर्मेशन आपको दे रहा हूँ कि कल से ये चीज़ें सारी माल्टा में ओपन हो जाएंगी, लॉकडाउन खुल जाएगा। इसके अलावा गाइस कौन कौन सी चीज़ें लिस्ट में है जो जो ओपन होने वाली है वहाँ पे, तो उन सबका नाम भी मैं आपको बताता हूँ कि कौन कौन सी सर्विसेज ओपन हो जाएंगी कल से माल्टा में। तो गाइस अगला आर्टिकल आपकी स्क्रीन पे है, इसमें सारी लिस्ट है। तो गाइस सबसे पहले है professional contact sports can resume training. Second, all non contact sports can carried out without spectators.
थर्ड है guys extra curricular activities catechism lesson will resume. Fourth, open market will be able to take place, मतलब जो वहाँ नॉर्मल मार्केट है वो भी ओपन हो जाएंगे। इंडिया, नेपाल, बांग्लादेश, पाकिस्तान से काफ़ी सारे लोग हैं जो वहाँ ओपन मार्केट्स में शॉप्स में जॉब करते हैं, तो वो भी जो लोग अपने रूम पे बैठे थे या जो लोग फ्री बैठे थे तो उनको भी फिर कल से फिर से नौकरी मिलने वाली है, फिर से जॉब मिलने वाली है, क्योंकि उनके लिए भी ये सारे मार्केट्स ओपन हो रहे हैं। और जो लोग यहाँ से भी वहाँ नॉर्मल मार्केट में जॉब करने जाना चाहते हैं तो उनके लिए भी अच्छी न्यूज़ है कि ये चीज़ एक पॉजिटिव नोट पर आ रही है। इसके अलावा अगर बात करें जो मेन है, restaurants and snack bars can open until 5 p.m. and with maximum uh, 4 people at each table, मतलब चार लोग एक टेबल पर रहेंगे और ये सारी सर्विसेज कल से ओपन हो जाएंगी। क्योंकि गाइस काफ़ी सारे लोग हैं जो यहाँ से एज हॉस्पिटैलिटी इंडस्ट्री में जाना चाहते हैं, like hotels, restaurants, snack bars हो गया, इसके अलावा जो फूड इंडस्ट्री में जाना चाहते हैं, तो उनके लिए काफ़ी अच्छी न्यूज़ है कि वहाँ एक लॉकडाउन को ओपन किया जा रहा है और इन सारी सर्विसेज को ओपन किया जा रहा है, क्योंकि काफ़ी टाइम से कैसे बंद थी। Removal of travel restriction between Malta and Gozo, तो गोजो आइलैंड है जो माल्टा के उन दोनों के बीच में जो ट्रैवल रेस्ट्रिक्शन है वो लिफ्ट ऑन हो जाएंगी कल से। तो गाइस ये कुछ सर्विसेज हैं जो ओपन हो रही हैं कल से। इसके अलावा गाइस जो नॉन एसेंशियल ऑफिसेज हैं वो भी ओपन होने वाले हैं कल से। हैं उनका क्या टाइमिंग रहने वाला है और क्या एम्प्लॉई को वो कितने एम्प्लॉयज़ को बुलाएंगे एट ए टाइम, वो उनके ऊपर है, कंपनीज के ऊपर। लेकिन गाइस गुड न्यूज़ यहाँ पे ये है कि जिन लोगों ने अपने एम्प्लॉयर को या जिन लोगों ने अपनी कंपनी को वीज़ा के लिए प्रोसेसिंग के लिए बोल रखा था या फैमिली को बुलाने के लिए वीज़ा के लिए बोल रखा था, तो बस उनकी जो प्रोसेसिंग है वो स्टार्ट हो जाएगी, क्योंकि नॉन एसेंशियल ऑफिस खोलेंगे तो काफ़ी हमें यहाँ एक लिबर्टी मिलेगी और काफ़ी हमें यहाँ फ्रीडम मिलेगी सारे काम करने में। क्योंकि गाइस अगर अपन देखें लॉकडाउन के बीच सिर्फ एसेंशियल सर्विसेज ओपन थी, नॉन एसेंशियल सर्विसेज बंद थी, लेकिन कल से सारे ऑफिसेज ओपन हो जाएंगे, तो ये आपके लिए काफ़ी अच्छी एक गुड न्यूज़ है, क्योंकि माल्टा एक पॉजिटिव नोट पर जा रहा है, वहाँ वैक्सीनेशन काफ़ी अच्छे पैमाने पे हुआ है। इसके अलावा बात करें, काफ़ी लोग मुझसे पूछते हैं कि बांग्लादेश और पाकिस्तान के लिए अपडेट बताइए, तो गाइस उसके लिए मैं एक अलग से वीडियो प्लान कर रहा हूँ जिसमें मैं इन दोनों कंट्री के स्पेशल अपडेट्स दूँ, क्योंकि इंडिया और नेपाल के अपडेट्स मैंने लास्ट वीडियो में दिए थे, तो मैं सोच रहा हूँ नेक्स्ट वीडियो बनाऊँ जिसमें बांग्लादेश और पाकिस्तान वालों के लिए अपडेट दूँ। तो गाइस वो एक पूरी वीडियो आएगी, क्योंकि आपके काफ़ी सारे क्वेश्चंस होते हैं कमेंट्स के अंदर, तो उन सबको एक टाइम पे मैं इस वीडियो में आंसर करूँ तो वो सही नहीं रहेगा। मैं एक अलग से स्पेशल वीडियो बनाऊंगा बांग्लादेश और पाकिस्तान वालों के लिए जो भी सब्सक्राइबर हमें देख रहे हैं। तो गाइस ये अपडेट थी माल्टा के बारे में। एक तो हमने बताया आपको कोचिन जो वीएफएस सेंटर है वो बंद रहने वाला है आठ दिन के लिए। इसके अलावा गाइस हमने सेकंड अपडेट दिया आपको जो माल्टा में कल से लॉकडाउन ओपन होने वाला है उसमें हमें क्या क्या चीज़ें देखने को मिलने वाली हैं। तो ये था आज का छोटा सा वीडियो, आज की छोटी सी इन्फॉर्मेशन, मुझे उम्मीद है आपको इससे हेल्प मिली होगी। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं, इस वीडियो को शेयर कर सकते हैं और करते हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो। सब्सक्राइब करने से हमें तो मिलता है मोटिवेशन और आपको मिलते रहेंगे रियल टाइम नोटिफिकेशन। हम मिलेंगे ऐसे ही किसी अच्छे अगले इन्फॉर्मेटिव वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।